इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि वो आपसे दूर होते क्यों जा रहे हैं, क्या कारण है, क्या वजह है, आप दोनों के रिश्ते में इतनी दूरियाँ क्यों आ रही है, इस कैसा चल रहा है आप दोनों का रिश्ता, क्या है आप दोनों की करंट फीलिंग, इस वीडियो में मैं आपको सब बताने वाली हूँ। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल TAROT517 को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। General Reading है, कलेक्टिव रीडिंग है, सभी Signs पर ही अप्लाई होगी। ये रीडिंग आप किसी के लिए भी देख सकते हैं, अपने लव वंस के लिए, पेरेंट्स के लिए, कज़न सिस्टर्स के लिए, ब्रदर सिस्टर्स के लिए, किसी के लिए भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं। मैंने आपको तीन पाइल शो कर रखी है, इनमें से आप एक पाइल चूज़ कर सकते हैं, दो पाइल चूज़ कर सकते हैं और तीनों पाइल भी चूज़ कर सकते हैं। पाइल चूज़ करवाने का मेरा एक सिंपल प्रोसेस है कि मैं आपको एक हीलिंग सॉन्ग सुनवाऊंगी, उसे आपको ध्यान से सुनना है, तीनों पाइल को देखते रहना है और उस व्यक्ति को अपने दिल और मन में लाना है जिससे आप प्यार करते हैं, जिससे आप मोहब्बत करते हैं, जिसके बारे में भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, उसके उस, उसके बारे में सब कुछ सोचना है, उसकी अच्छी बातें, क्या आप उसे अच्छा मानते हैं, क्या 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 आपको उसकी बातें पसंद है, कैसा रिश्ता आप मानते हैं कि ये कैसा रिश्ता चल रहा है, क्या चल रहा है आपके रिश्ते में, कैसा चल रहा है आपका रिश्ता, आप पूरे दिन उससे कैसी बातें करते हैं, क्या होता है, क्या क्या आप उसे याद करते हैं, कैसी कैसी बातें आप दोनों के बीच होती हैं, कैसा रिश्ता चल रहा है इस समय आपका। आपको सब अपने पर्सन के बारे में सोचना है, दिल और मन में उसके ही विचार लाने हैं सारे, जो आप दिन भर में सोचते हैं उसके बारे में, कैसा रिश्ता चल रहा है, क्या-क्या बातें होती हैं, सब कुछ आपको सोचना है। तीनों पाइल को देखते रहना है, फिर हीलिंग सॉन्ग आपको सुनना है, फिर आप पाइल सेलेक्ट कर सकते हैं। आप एक भी पाइल सेलेक्ट कर सकते हैं, दो भी पाइल सेलेक्ट कर सकते हैं और तीनों पाइल भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर एक बार में आपको पाइल सेलेक्ट करने में फिर भी कंफ्यूजन आ रहा हो तो ये प्रोसेस आप दोबारा से रिपीट कर सकते हैं। अपने दिल और मन में उस व्यक्ति के बारे में आपको विचार लाने हैं जिससे आप प्यार करते हैं, जिससे आप मोहब्बत करते हैं, जिसके बारे में भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, और हीलिंग सॉन्ग सुनना है, तीनों पाइल को देखते रहना है, फिर आप पाइल सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करती हूँ हीलिंग सॉन्ग, सुनिए हीलिंग सॉन्ग। आशा है आपने अपनी पाइल चूज़ कर ली होगी। स्टार्ट करते हैं PILE 1 वालों की रीडिंग कि वो आपसे दूर होते क्यों जा रहे हैं, क्या कारण है, आप दोनों के बीच में दूरियां क्यों बढ़ रही हैं, क्या आपका रिश्ता फेक है, झूठा है, क्या सच्चा है, कैसा रिश्ता है आपका, आप दोनों के मन में इस समय क्या चल रहा है एक दूसरे के लिए, आपके दोनों के दिल में क्या चल रहा है इस समय एक दूसरे के लिए, और कैसा रहेगा आपका रिश्ता, इस वीडियो में मैं आपको सब बताने वाली हूँ। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल TAROT517 को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेरे चैनल TAROT517 को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।
स्टार्ट करते हैं PILE 1 वालों की रीडिंग। मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन, आप जिस व्यक्ति के बारे में भी आप रीडिंग देख रहे हैं, वो आपसे बेइंतहा प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, पर आप उन पर शक कर रहे हैं बेफालतू का, मतलब कि जिसकी कोई सिर पैर नहीं है उस, उसके, उसकी बेसिस पे आप उन पर शक कर रहे हैं। बेफालतू में आपको किसी ने कुछ कह दिया, आपने उस बातों को इतना बड़ा एजेंडा बना दिया कि आप अपने पर्सन पर बहुत ज़्यादा शक करने लग गए हैं और आपने ही उन्हें दूर करना शुरू कर दिया है अपने पास, अपने आप से, और आपके रिश्ते में दूरियाँ आ चुकी हैं और आ रही हैं। ये भी मुझे यहाँ पे लग रहा है, जो आपके पर्सन समझ नहीं पा रहे कि उन्हें क्या करना चाहिए, कि आप उनसे इतना दूर क्यों हो रही हैं या हो रहे हैं, क्योंकि आप लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी, आपके पर्सन भी लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी, तो उन्हें समझ नहीं आ रहा कि उनके रिश्ते में क्यों दूर दूरियाँ आप पैदा कर रही हो। इस वजह से उन्हें भी कुछ ना कुछ स्टेप लेना पड़ रहा है। वो आपसे सवाल भी पूछना चाह रहे हैं पर वो पूछ नहीं रहे हैं। उन आपके पर्सन के अंदर थोड़ा सा घमंड टाइप है या फिर वो झुकना नहीं चाहते। वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आप उन पे जो शक कर रहे हैं बार बार, उससे वो थक चुके हैं। कहीं ना कहीं वो चाहते हैं कि आप भी उनसे, आप भी उन पर ट्रस्ट करें जैसा वे करते हैं। तो वो आप दोनों के बीच एक तरह का बैरियर आ चुका है, आप दोनों बात नहीं कर पा रहे एक दूसरे से, एक रुकावट आ रही है आप दोनों के बीच कि आप खुलकर एक दूसरे से बात नहीं कर पा रहे, अपनी बात उन्हें नहीं बता पा रहे और वे भी कहीं ना कहीं आपको अपनी बात नहीं बता पा रहे। इस वजह से वो आपसे दूर होते जा रहे हैं। ये आपको लग रहा है पर ऐसा कुछ नहीं है, वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। आपको अपने पर्सन से बात करने की ज़रूरत है, जो आपको गलत फहमियाँ हैं उन्हें दूर करने की ज़रूरत है, तभी आपका रिश्ता अच्छा चल पाएगा, वरना आपकी वजह से वो रिश्ता टूट सकता है या उसमें दरार ज़रूर आ सकती है। दूरियाँ इस समय चल रही हैं आप दोनों की, क्योंकि आपकी वजह से ही, ही आपने ही शुरुआत करी है इसकी। तो आपके पर्सन आपको देखकर, मतलब कि जो आप कर रहे हैं वो उसे फॉलो कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो इस वजह से आपसे दूर होते जा रहे हैं, ये आपको लग रहा है, पर ऐसा कुछ नहीं है। आप एक, आप उनसे बात कीजिए, जो आप दोनों एक दूसरे को गलत समझ रहे हैं किसी ना किसी बात पर, उस पर मुझे यहाँ पे मुझे ये भी लग रहा है कोई कंडीशन कि आप दोनों की किसी बात पर बहुत बड़ी बहस हुई थी, इस वजह से आप दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू मैच नहीं कर रहा था, एक दूसरे की जो वो पॉइंट थे, बातें थी, वो उस जो आपकी लड़ाई हुई थी या कुछ भी हुई थी आपकी बहस, तो उस पर मैच नहीं करते, सेम नहीं बैठे थे, एक जैसे नहीं बैठे थे, तो इस वजह से आपके बीच कोई कोई ना दूरियाँ आ चुकी हैं। ऐसा आपको लग रहा है पर ऐसा कुछ नहीं है।
आपको लग लग रहा है, बस ऐसा कुछ नहीं है। वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आपका रिश्ता कहीं नहीं टूटा, आपको बस ऐसा किसी ने दिमाग में भर दिया, फिर आपने उस पर इतना ज़्यादा एक्शन ले लिया कि आप अपने पर्सन से दूरियाँ खुद बना रहे हैं। ऐसा पर्सन आपको कहीं नहीं मिलेगा। आपका सोलमेट कनेक्शन है, ट्विन फ्लेम मुझे दिखाई दे रहा है, आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। कहीं ना कहीं इस रिश्ते में कोई बड़ा बदलाव भी आने वाला है, ये भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है, जो एक या दो साल के अंदर आ सकता है, किसी किसी का एक दो महीने भी लग सकते हैं या एक हफ्ता भी हो सकता है। आप खुद ही अपने मन में वहम बना के बैठी हैं कि या बैठे हैं, आप लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी, आपके पर्सन भी लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी, तो आप खुद ही अपने मन में वहम बना के बैठे हैं कि आपके पर्सन आपसे दूर होते जा रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। आप अपने पर्सन से बहुत ज़्यादा उनकी बुराई करते कि करते हैं कि आप ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा क्यों करते हैं, पर डायरेक्ट सवाल आप नहीं पूछ पा रहे, ये भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। और आपके पर्सन भी कहीं ना कहीं आपको समझ नहीं पा रहे कि आप चाहते क्या हैं। तो आपको दोनों को एक दूसरे को समझाना होगा कि आप दोनों चाहते क्या हैं। कहीं ना कहीं आपको समझना होगा और अपने पर्सन को भी समझाना होगा कि वो आपको टाइम दे, आप मैं ये ऐसा चाहती हूँ। आपको अपनी चीज़ बतानी होगी अपने पर्सन को, क्योंकि आपके पर्सन तो कहीं ना कहीं क्लियर मुझे नज़र आ रहा है कि वो उन्हें आपसे बहुत ज़्यादा प्यार है, पर आप ही उन आप ही अपने रिश्ते में दरार लाने की कोशिश कर रहे हैं, ये मुझे नज़र आ रहा है। आप ही दूसरों की बातों में आकर उन पर विश्वास नहीं कर पा रहे, ट्रस्ट इशू आ रहे हैं आपके बीच, इस वजह से आपके पर्सन समझ नहीं पा रहे, वो भी इस तरह का ही बिहेव कर रहे हैं आपके साथ। कहीं ना कहीं आप ही गलत यहाँ पे मुझे नज़र आ रहे हैं। आपके पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, बहुत सही जा रहे हैं। हमें उनके दिमाग में कोई भी फेकनेस नहीं है। और कहीं ना कहीं एक उनकी जो गलत बात है वो ये है कि कई बार वो अपनी बातें कह नहीं पाते हैं आपके सामने, दबा लेते हैं अपने मन में, तो वो आपके आपको पूछनी होती है उनसे, तो वो कई बार खुल के नहीं बता पाते। इस वजह से आपके रिश्ते में दूरियाँ थोड़ी बहुत आ जाती हैं। आपको लगता है कि वो आपसे विश्वासघात कर रहे हैं आपका, या फिर किसी और को अटेंशन दे रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, वो आपसे ही प्यार करते हैं। भले ही थर्ड पार्टी उन पर कितना भी वो करे कि कोई एंट्री लेने की कोशिश करे, तो आपके पर्सन उससे दूर हो जाते हैं, क्योंकि वो आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, वो आपके कंप्लीट करना चाहते हैं रिश्ता। कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन इस रिश्ते को बहुत आगे तक ले जाना चाहते हैं, पर दूरियाँ आपके तरफ से ही आती हैं, क्योंकि आप किसी की बातों में भी आ जाते हैं या कुछ भी कर लेते हैं, आप छोटी छोटी बातों में उन पर विश्वास नहीं करते। तो आपको अपने पर्सन पर विश्वास करने की बहुत ज़्यादा सलाह दे रहे हैं एंजल्स यूनिवर्स की, आप अपने पर्सन पर विश्वास कीजिए, विश्वास पर ही दुनिया टिकी है। विश्वास कीजिए अपने पर्सन पर और अपने जो आप दोनों का बैरियर है बात करने का, कि आप खुल के एक दूसरे से बात नहीं कर पाते, फिर आपके बीच लड़ाइयाँ हो जाती है, अनबन हो जाती है, कहीं ना कहीं आप दोनों ने ब्लॉक भी करा हुआ था अभी, ख़राब आए एक दूसरे को, वो जो आपने अनब्लॉक भी कर दिया, फिर बात भी हो गई आपकी, तो वो ना जो आप एक दूसरे को हर बात बताई कीजिए, जिसमें आपको शक होता है कि मुझे आप पर इस बात पर शक हो रहा है, तो अपने पर्सन को बताया कीजिए, वो क्लियर करेंगे आपको। फिर आपके जो बीच में जो तीसरा पर्सन की एंट्री हो जाती है ना कि वो आपके कान भर देता है, या फिर आपको जो रिश्ता तोड़वाने की एक दो लोग कोशिश कर चुके हैं पास्ट में भी और अब भी कर रहे हैं, जो आप दोनों के म्यूचुअल फ्रेंड हो सकते हैं, ये भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, वो आपका रिश्ता तोड़वाना चाहते हैं। उनकी बातों में बिल्कुल मत आइए, अपने पर्सन पर विश्वास कीजिए। जब उन्हों जब आपने उनके साथ कोई कनेक्शन बनाया है तो उन पर विश्वास कीजिए, तीसरी तीसरे इंसान पर मत कीजिए। अगर आपको उनकी बातों पर विश्वास बिल्कुल ही नहीं है तो ये प्यार नहीं है। तो आपको अपने पर्सन पर विश्वास करना होगा और किसी थर्ड पार्टी का सुन सुनी बात पर विश्वास बिल्कुल मत कीजिए। पहले कंफर्म कीजिए कि वो सच भी है या नहीं, फिर ही अपने पर्सन को कुछ धोखेबाज वगैरह सोचिए कि वो आपको धोखा दे रहे हैं, विश्वासघात कर रहे हैं, तो ऐसा तभी बोल सकते हैं जब आपने कंफर्म किया। पर आप कंफर्म नहीं करते, सीधा डिसीज़न पे आ जाते हैं कि वो आपको धोखा दे रहे हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है। आपको समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। समझ समझ के चलिए, जब भी आपका रिश्ता ये बच पाएगा, वरना आपकी वजह से कहीं ना कहीं इस रिश्ते में दूरियाँ आ जाएंगी, क्योंकि आपके पर्सन तो बहुत ज़्यादा क्लियर है कि उन्हें क्या करना है, पर वो आपको समझ नहीं पा रहे कि आप चाहते क्या हैं, आप इतना शक क्यों कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आपकी वजह से उनके अंदर एक दूरी का भाव आ, आना चुका है या फिर आ रहा है, ये भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है, या आगे आएगा, ये भी बहुत ज़्यादा मुझे नज़र आ रहा है। मुझे यहाँ पे नंबर्स नज़र आ रहे हैं one nine eight seven six three two one, seventeen fourteen sixteen twenty five thirty thirty one twenty one twenty nine sixteen fourteen thirteen two one three nine eight seven six. इन नंबर से आपकी डेट ऑफ बर्थ की डेट, मंथ या ईयर हो सकता है, या उस व्यक्ति का जिसके बारे में भी आप रीडिंग देख रहे हैं, जिससे भी आप प्यार करते हैं, जिससे भी आप मोहब्बत करते हैं, इन नंबर से उनका डेट ऑफ बर्थ की डेट, मंथ या ईयर हो सकता है। मुझे यहाँ पे अल्फ़ाबेट नज़र आ रहे हैं P Q B R S T A B C D E G Y Q M N A B C D I F J I N. In alphabet से आपका नेम हो सकता है या सरनेम हो सकता है, या उस व्यक्ति का जिसके बारे में भी आप रीडिंग देख रहे हैं, जिससे भी आप प्यार करते हैं, जिससे भी आप मोहब्बत करते हैं, इस नम इन अल्फ़ाबेट से उनका नेम या सरनेम हो सकता है। यहाँ पर आपको समझने की ज़रूरत है। अपने पर्सन पर विश्वास कीजिए, विश्वास पर दुनिया ही टिकी है। और आप ये पर्सन जो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, उनका उनका विश्वास मत खोइए आप। वो आपसे दूर होते क्यों जा रहे हैं, तो वो आपसे बिल्कुल भी दूर नहीं हो रहे, बहुत ज़्यादा आपसे प्यार करते हैं, पर आप ही कहीं ना कहीं इन पर विश्वास नहीं कर पा रही हैं, इस वजह से वो कंफ्यूजिंग है, उन्हें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, पर वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। तो अपने समझिए आप दोनों, अगर आपको उन पर कोई शक है तो उनसे डायरेक्ट बात कीजिए, दूसरे की बातों में ना आकर अपना रिश्ता मत तोड़ना। ये यूनिवर्स एंजल्स आपको सलाह देना चाहते हैं। और यहाँ पे एक हीलिंग सॉन्ग आपके लिए सुनाई दे रहा है, मैं रंग शरबतों का, तू नीले घाट का पानी। तो ये वाला सॉन्ग आप ज़रूर सुनिए, जब आप स्ट्रेस में हो, टेंशन में अपने पर्सन पर शक करें तो ये वाला गाना ज़रूर सुने, तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यही थी पाइल वन वालों की रीडिंग कि वो आपसे दूर होते क्यों जा रहे हैं, क्या वजह है, क्या आपका रिश्ता झूठा है या सच्चा है। तो आपका रिश्ता बहुत ज़्यादा सच्चा है, वो आपसे दूर होते नहीं जा रहे हैं, कहीं ना कहीं आप ही उन पर विश्वास नहीं कर पा रहे, ये मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। यही थी पाइल वन वालों की रीडिंग। अगर आपको मेरी रीडिंग रेजोनेट हुई हो तो मेरे चैनल TAROT517 को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। स्टार्ट करती हूँ पाइल टू वालों की रीडिंग कि वो आपसे दूर होते क्यों जा रहे हैं, क्या आपका रिश्ता झूठा है, क्या आपका रिश्ता सच्चा है, कैसा जा रहा है आप दोनों का रिश्ता, आप दोनों के मन में एक दूसरे के लिए, आप दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए क्या चल रहा है इस वक्त, और क्या आपका रिश्ता कहाँ तक जाएगा, कैसा रिश्ता चल रहा है और क्यों हो रहे हैं वो आपसे दूर, क्या कारण है, इस वीडियो में मैं आपको सब बताने वाली हूँ। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल TAROT517 को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि आपके रिश्ते में कहीं ना कहीं कोई बड़ी कड़वाहट आ चुकी है या फिर आने वाली है। आपके पर्सन के अंदर कुछ ना कुछ फेकनेस मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। आपके पर्सन दिखा कुछ रहे हैं, कह कुछ रहे हैं, बोल कुछ रहे हैं, हो कुछ और रहा है, ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपके पर्सन के लाइफ में कोई ना कोई थर्ड पार्टी की एंट्री हो चुकी है या फिर होने वाली है। आपके पर्सन ने आपको अब भाव देना छोड़ दिया है, कहीं ना कहीं वो इस रिश्ते को अब छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि अब वो चाहते हैं कि उन्हें नई अपॉर्चुनिटी मिले। कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे गेम प्लेयर बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। आपके जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा चालाक हैं, वो मतलब कि बहुत ज़्यादा आपको धोखा देने की सोच रहे हैं, ये मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। कहीं ना कहीं वो अपने आप को इतना ज़्यादा होशियार समझ रहे हैं जो पहले नहीं समझते थे, जब अब उन्हें इतना ज़्यादा अप, अपने पर विश्वास हो गया कि मुझे तो कोई भी मिल जाएगा, तो उस उन्हें वो अब आपको इग्नोर करना शुरू कर दिया उन्होंने। जैसे ही उन्हें किसी थर्ड पार्टी का कोई अटेंशन मिला तो उन्होंने उस अटेंशन को इतना ज़्यादा अपने ऊपर हावी कर लिया कि उन्होंने आपको इग्नोर करना शुरू कर दिया। अब वो अप, आ, अब वो कहीं ना कहीं उड़ना चाहते हैं। वो सोचते हैं कि अगर वो आपके साथ रहे तो वो एक बंधन में रह जाएंगे, तो कहीं ना कहीं उन्हें बहुत कुछ चाहिए, उन्हें वो आपसे बोर हो रहे हैं। वो उन्हें लग रहा है कि ये रिश्ता ऐसी था मतलब कि मैं तो ये वाला रिश्ता तो मेरा हमेशा ही रहेगा, एक और बना के देखते हैं, या फिर कोई ना कोई ऐसी बात उनके साथ हुई है। दूसरी कंडीशन यहाँ पे बड़ी सीरियस नज़र आ रही है कि अगर उनके साथ कुछ ऐसी कंडीशन आई है जिसकी वजह से उन्हें आपसे दूरी बनानी पड़ रही है, या तो फैमिली का इशू होता है या फिर उन्हें मूव ऑन करने के लिए कहा जा रहा है किसी के थ्रू। उनकी फैमिली हो सकती है, कोई फ्रेंड हो सकता है, या फिर उनकी कोई सिचुएशन हो सकती है डिफ़िकल्टी वाली, कोई कठिन सिचुएशन हो सकती है, इस वजह से उन्हें आपसे मूव ऑन करने के लिए कहा जा रहा है। तो वो कोशिश कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो अपने एक्शन में भी ये ला रहे हैं। और मुझे यहाँ पे थर्ड पार्टी कंडीशन भी नज़र आ रही है कि उनकी लाइफ में किसी और के लिए जगह बन रही है, दिल में उनके मन में बन रही है, दिल में अभी नहीं बनी है, दिल में आप ही हैं कहीं ना कहीं, पर वो ख़त्म कर रहे हैं इस रिश्ते को अंदर ना अंदर। वो आपसे आपको बहुत ज़्यादा इग्नोर कर रहे हैं, आप पर बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हैं। अगर आपको अपने रिश्ता बचाना है तो अब भी चांस है, अपने पर्सन से क्लियरिटी मांगिए कि वो चाहते क्या हैं, कि वो आपसे चाहते क्या हैं, क्या वो रिश्ता बना रखना चाहते हैं या नहीं। पर आपके रिश्ते में फेकनेस आ चुकी है, आपका रिश्ता कहीं ना कहीं झूठा नज़र आ रहा है कि आप, आपके पर्सन आपको कुछ झूठ झूठा शो कर रहे हैं, मतलब कि फेकनेस शो कर रहे हैं, झूठापन शो कर रहे हैं कि दिखा कुछ रहे हैं, बोल कुछ रहे हैं, कर कुछ रहे हैं, और अपनी आपको बहुत ज़्यादा इग्नोर भी कर रहे हैं, आपको हल्के में ले रहे हैं, किसी के सामने भी आपकी बुराई कर देते हैं। कहीं ना कहीं वो इस रिश्ते को अब ज़्यादा अहमियत नहीं देते जैसे वो पहले देते थे। आपका वो बहुत ज़्यादा इतने ज़्यादा होशियार या अपना आपको इतना ज़्यादा बड़ा समझने लगे हैं कि वो अब आपको बहुत ज़्यादा हल्के में लेने के लिए शुरू कर रहे हैं। और उन्हें ये भी लगता है कि आप तो उन्हें मिल ही जाएंगे, चाहे आप कि वो इम्पोर्टेंस करें या नहीं। तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अपने अपने पर्सन की लाइफ में अपनी इम्पोर्टेंस दिखाने की। आपकी कोई भी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है, अपने पर्सन से पूछिए कि वो ऐसा कर क्यों रहे हैं। अगर उन्हें रिश्ता रखना है तो सही है, नहीं है तो मूव ऑन कर जाइए। पर आपको बहुत दुख होगा ये वाली बात सुनकर, पर मुझे बताना पड़ रहा है। पर आपको अपने रिश्ते में क्लियरिटी लानी होगी कि आप चाहते क्या हैं। अपने पर्सन से पूछना होगा, कहीं ना कहीं आप पूछ नहीं पा रहे, पूछ आप मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि आप पूछेंगे भी, मुझे यहाँ पे ये भी नज़र आ रहा है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा बोलते भी हैं, मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है आपका नेचर बहुत ज़्यादा बोलने वाला भी है, जो आपके दिल पे बात आ जाती है तो वो आप पूछ के ही रहते हैं। तो कहीं ना कहीं आपने बहुत टाइम से सोच रखा था कि वो आप उनसे क्लियर करेंगे कि वो ऐसा कर क्यों रहे हैं, कहीं ना कहीं आप करने वाले भी हैं, उससे आपके रिश्ते की क्लियरिटी आपको पता लग जाएगी। कहीं ना कहीं आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा हल्के में ले रहे हैं, फेकनेस उनके अंदर आ चुके हैं, थर्ड पार्टी की कंडीशन भी हो सकती है या फिर कोई उनके ऊपर डिफ़िकल्टी भी आ सकती है जिसकी वजह से उन्होंने आपसे दूरी बना ली है और कहीं ना कहीं वो मूव ऑन करने की सोच रहे हैं। और कई बार आपको मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि धोखा भी कहीं ना कहीं वो आपको दे रहे हैं, ये भी एक कंडीशन हो सकती है। सबके लिए ये लागू नहीं होगी, पर कुछ लोगों के लिए ये वाली कंडीशन ज़रूर लागू होगी क्योंकि उसके पर्सन उन्हें धोखा भी दे रहे हैं।
तो आपको पता लगाना होगा कि वो सच्चे हैं आपके लिए या नहीं, झूठे हैं या नहीं, तो वो आपको उनसे बात करके ही क्लियर हो जाएगा। पर आपके उन, वो आपसे दूर इस वजह से हो रहे हैं, कहीं ना कहीं वो इस रिश्ते को अब छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा है छोड़ना, छोड़ने वाले भी नहीं है, मतलब कि वो आपको एक तरह से इग्नोर कर रहे हैं। उन्हें लगता है कि आप तो उन्हें मिल ही जाएंगे, चाहे वो आपको इग्नोर करे नहीं करे, या फिर वो किसी और की लाइफ में भी उनके, किसी और की लाइफ में कोई और भी उनकी लाइफ में अगर एंटर कर जाए तब भी आप उन्हें मिल जाएंगे। मतलब इतना ज़्यादा उन्हें अपने ऊपर घमंड है कि आप तो उन्हें मिल ही जाएंगे, मतलब बोनस पॉइंट की तरह आपको मान रहे हैं। पर दिल से वो अब आपके लिए ज़्यादा वो मतलब कि जब कोई कि, किसी के लिए दिल से प्यार करता है तो वो उसके साथ इस तरह का ऑप्शन की तरह नहीं बनाता। तो आपको अपने रिश्ते में क्लियरिटी लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पर टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, अगर आपके पर्सन सच्चे होंगे, अगर उनके अंदर एक भी परसेंट अच्छाई होगी तो आप ये रिश्ता बचा लेंगे, मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। पर आपको अपने पर्सन से बात करनी होगी, पर आपके पर्सन बहुत ज़्यादा फेक नज़र आ रहा है मुझे इस समय, ये क्लियर है। और वो आपसे दूर होने की कोशिश कर रहे हैं, पर वो आपको पूरा कंप्लीट दूर नहीं होने देंगे, मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है, क्योंकि उन्हें पता है कि आप तो बोनस पॉइंट है, आप तो उन्हें मिल ही जाएंगे, ये भी उनके दिमाग में है। तो ये आपको क्लियर करना होगा कि वो चाहते क्या हैं। अगर उन्हें पूरी अटेंशन देनी है तो आपको देनी होगी, किसी और की लाइफ में उनकी एंट्री नहीं कराने देनी है आपको, ये भी मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपको कराने देनी है, अगर आपको ज़्यादा ही फेक लग रहे हैं, झूठे लग रहे हैं, तो इस रिश्ते को आपको ख़त्म करने की सलाह एंजल्स और यूनिवर्स दे रहे हैं। अगर एक परसेंट भी उनके अंदर सच्चाई है तो मत करिएगा, बनाने की कोशिश कीजिएगा, वरना अगर झूठा ही पन्ना आपको नज़र आ रहा हो तो कहीं ना कहीं आप अपने रिश्ते में खुद दूरी बनाने की भी कोशिश कीजिएगा, जो आप बिल्कुल नहीं बना पा रहे। और मुझे यहाँ पे एक हीलिंग सॉन्ग आपके लिए नज़र आ रहा है। मैं ज़िंदगी का साथ निभाता चला गया, हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला गया। तो ये वाला गाना, मेरे तेरे लिए, हाँ तेरे लिए, ज़िंदगी गवा कर भी जो ज़िंदगी मिले, तो ये वाला गाना दोनों आप ज़रूर सुनिएगा। अपने पर्सन के दिल में आप ज़रा दोबारा से जगह बनाइए अपनी और उन्हें अपना महत्व बताइए। ज़रूर आपका रिश्ता बहुत ज़्यादा आगे जाएगा। छः महीने के अंदर आपके रिश्ते में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है। कहीं ना कहीं अगर आपके रिश आपके पर्सन धोखा नहीं दे रहे हो, अगर धोखा देने की कोशिश भी कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप उन्हें बना लेंगे और अपनी महत्व उन्हें बताइए कि आप, आप कि अब वो आपकी इम्पोर्टेंस करें लोगों के सामने, आपके सामने, तभी आपका रिश्ता बहुत ज़्यादा आगे तक जा पाएगा। मुझे यहाँ पे नंबर्स नज़र आ रहे हैं nine eight seven six three two one nine eight four sixteen seventeen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five thirty thirty one seventeen sixteen twenty seven thirty thirty one.
nine eight seven six three two one. इन नंबर से आपकी डेट ऑफ बर्थ की डेट, मंथ या ईयर हो सकता है, या उस व्यक्ति का जिसके बारे में भी आप रीडिंग देख रहे हैं, जिससे भी आप प्यार करते हैं, इन नंबर से उनका डेट ऑफ बर्थ की डेट, मंथ या ईयर हो सकता है। मुझे यहाँ पे अल्फ़ाबेट नज़र आ रहे हैं P Q B R S T R M N O E G I K B I Q F G I M N O Y Z I K J. इन अल्फ़ाबेट से आपका नेम हो सकता है या सरनेम या उस व्यक्ति का जिसके बारे में भी आप रीडिंग देख रहे हैं, जिसके बारे जिससे भी आप प्यार करते हैं, उनका इस अल्फ़ाबेट से नेम या सरनेम हो सकता है। उनके रिश्ते में कहीं ना कहीं फेकनेस आपके पर्सन के अंदर आ रही है, आपको बहुत ज़्यादा हल्के में ले रहे हैं, तो आपको समझाना होगा कि आप बिल्कुल भी ऐसे नहीं हैं। आपको अपने लिए स्टैंड लेना होगा, अपने पर्सन को बताना होगा कि आपकी भी वैल्यू है, जो पहले उनके दिमाग में आपकी वैल्यू थी वो ही अब लानी होगी। कहीं ना कहीं वो अब आपका दिल वाला कनेक्शन, आपके पर्सन अब दिमाग से काम कर रहे हैं, वो अपने दिल को उन्होंने साइड में रख लिया। उन्हें ये भी एहसास है कि अब वो आपसे दिल से प्यार नहीं करते हैं, कहीं ना कहीं वो आपसे इस वजह से भी दूरी ला सकते हैं क्योंकि उनके अंदर आपके लिए प्यार ख़त्म हो चुका है। ये कुछ कंडीशन हो सकती है। और मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन के ऊपर कोई डिफ़िकल्टी मुझे यहाँ पे आती हुई नज़र आ रही है, पर ये बहुत कम लोगों के लिए, पर कुछ लोगों के पर्सन उन्हें धोखा दे रहे हैं। आप उनसे बात कीजिए, क्लियर कीजिए अपना रिश्ता कि वो चाहते क्या हैं, तभी आप अपना कोई डिसीज़न लीजिए कि आपको ये रिश्ता रखना है या नहीं, और बिल्कुल सोच समझ के डिसीज़न लीजिएगा अपना। ये एंजल्स यूनिवर्स आपको बहुत ज़्यादा बता रहे हैं और आपके डिसीज़न में एंजल्स यूनिवर्स आपके साथ रहेंगे। यही थी पाइल टू वालों की रीडिंग। अगर आपको रीडिंग रेजोनेट हुई हो तो मेरे चैनल TAROT517 को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। स्टार्ट करते हैं पाइल थ्री वालों की रीडिंग कि वो आपसे दूर होते क्यों जा रहे हैं, कैसा चल रहा है आप दोनों का रिश्ता, क्या आपका रिश्ता झूठा है, सच्चा है, कहाँ तक जाएगा आपका रिश्ता, कैसा चल रहा है आपका रिश्ता, आप दोनों एक दूसरे के बारे में क्या सोचे हैं, आप दोनों के मन में एक दूसरे के लिए दिल में क्या चल रहा है एक दूसरे के लिए, क्या है आपकी दोनों की करंट फीलिंग, इस वीडियो में आपको सब बताने वाली हूँ। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल TAROT517 को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं पाइल थ्री वालों की रीडिंग। मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कहीं ना कहीं आपके पर्सन अपने आप को बहुत छोटा मान रहे हैं आपसे, आपको बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट मानते हैं, बहुत ज़्यादा होशियार मानते हैं, बहुत ज़्यादा बड़ा मानते हैं और अपने आप को छोटा मान रहे हैं। इस वजह से वो चाहते हैं कि आप कहीं और आपका कनेक्शन हो और आप रिश्-, आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें। इस वजह से वो कहीं ना कहीं आपसे दूरी कर रहे हैं, अपने रिश्ते में दूरी ला रहे हैं और आपसे दूर होते जा रहे हैं।
आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आपसे बहुत बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। इस वजह से वो अपने रिश्ते में दूरी ला रहे हैं क्योंकि वो समझते हैं कि उनके साथ रहकर आप अपनी लाइफ बहुत ज़्यादा खुशहाल नहीं कर पाएंगे। आप लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी, आपके पर्सन भी लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी। तो वो ये सोचते हैं कि आपके साथ उनका फ्यूचर अच्छा नहीं है, कोई फ्यूचर नहीं हो पाएगा। बहुत ज़्यादा आपसे प्यार करते हैं वो, एक तरह से आप उनके लिए ये बहुत बड़े हैं, वो आपको पास पाना चाहते हैं पर पा नहीं पाएंगे क्योंकि वो आपको या फिर वो थोड़े से आपसे कम लेवल के अमीर हो सकते हैं या थोड़ा सा वे समझते हैं कि आप अमीर हैं बहुत ज़्यादा तो वे बहुत ज़्यादा गरीब हैं, तो ऐसा मेल नहीं हो सकता। आप दोनों दिल से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करते हैं एक दूसरे की, तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन इस वजह से आपसे दूर होते जा रहे हैं। उनके दिमाग में किसी ने डाला है कि तेरा कनेक्शन कैसे हो पाएगा कि वो तो इतना ज़्यादा अमीर है, इतना ज़्यादा रुतबा है और तू इतना ज़्यादा गरीब है, तो इस वजह से वो इस रिश्ते को में दूरियाँ लाने की कोशिश कर रहे हैं पर ला नहीं पा रहे। फिर भी आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। तो वो कई बार अपनी बातें आपसे छुपाते भी हैं, उनका नेचर इस तरह का है, पर आपको उन पर शक होता है कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। कहीं ना कहीं वो आप वो कुछ आपसे जेलसी भी करते हैं। मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि आप इतने ज़्यादा रुतबे वाले हैं, वो कम है, या फिर कोई आप उनसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हो सकते हैं, तो वो जेलसी इस तरह से नहीं, मतलब प्यार वाली जेलसी करते हैं कि वो आप ज़्यादा इतने ज़्यादा होशियार हैं, तो इस वजह से वो आपसे दूरी बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप का फ्यूचर उनके साथ बढ़िया नहीं है। बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं कहीं ना कहीं वो आपसे, और कुछ वो आपसे छुपा भी रहे हैं अपनी पास्ट लाइफ की बात, या फिर उन्होंने कोई तकलीफ़ झेली थी तो वो चाहते हैं कि वो आपको ना पता लगे। वो बहुत ज़्यादा ऑफेंड हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा उन्हें गिल्टी फील होगा, नीचा फील होगा, इस वजह से वो चाहते हैं। बहुत सारी बातें उन्होंने अपने पास्ट के बारे में नहीं बताई हैं, कहीं ना कहीं वो आपको बाहर से पता लगने वाली है और उन्हें या फिर कुछ बातें उनकी बाहर से पता लगी तो आपको बहुत ज़्यादा अजीब लगा था, आपने उनसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चनिंग करी थी और जिस क्वेश्चनिंग को सुनकर वो बहुत ज़्यादा वो अपने आप को नीचा महसूस उन्होंने करा था, क्योंकि उन्होंने पास्ट लाइफ पास्ट लाइफ में बहुत ज़्यादा दुख उठाए हैं और वो अपने दुख को समेटना चाहते हैं अपने अंदर ही, वो किसी से शेयर नहीं करना चाहते, वो आपसे भी शेयर नहीं करना चाहते। उन वो चाहते हैं कुछ बातें जो उनकी बहुत ज़्यादा अजीब हैं, कट खट्टी बातें हैं, उनकी लाइफ की बहुत ज़्यादा कड़वी बातें हैं, वो आपको ना पता लगे, इस रिश्ते में कोई प्रभाव ना पड़े उसका। आपका रिश्ता कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अच्छा भी जा रहा है और मुझे यहाँ पे ये भी नज़र आ रहा है कि ये जो आपने पर्सन एक बैरियर समझ रहे हैं कि वो छोटे हैं और आप बहुत ज़्यादा बड़े हैं, तो वो कहीं ना कहीं आप ख़त्म करेंगे। मेरी ये रीडिंग सुनकर मुझे ये भी नज़र आ रहा है और आप अपने रिश्ते में बहुत ज़्यादा नज़दीक लाएंगे। कहीं ना कहीं आपके पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, पर वो आपको अपने आप को कई बार छोटा मानते हैं। वो आपकी कहीं भी जाए तो भलाई करते हैं, आपकी बुराई कभी नहीं करते। कई बार वो दिखावा करते हैं कि वो आपकी बुराई कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपके पर्सन में कहीं ना कहीं मुझे फेकनेस भी नज़र आ रही है, पर वो फेकनेस अच्छी है। वो आपके पर्सन आप लोगों के सामने कहीं ना कहीं यहाँ पे कुछ लोगों के सामने मुझे बिल्कुल रीडिंग चेंज होती हुई नज़र आ रही है कि कुछ लोगों के पर्सन उनकी बहुत ज़्यादा बुराई करते हैं, जिन मतलब कि सच्चाई बोल दे, जो उनके दिल में होता है आपके लिए वो लोगों के सामने बोल देते हैं। तो इस वजह से कई बार आपको बहुत ज़्यादा नीचा महसूस होता है कि ये क्या बोल रहा है, कुछ भी आपके पर्सन बिन सोचे हुए, बिन बिन दिमाग लगाए हुए कुछ भी बोल देते हैं किसी के भी सामने आपके बारे में, तो आपको बहुत ज़्यादा नीचा महसूस होता है, फंड महसूस होता है कि ये क्या कर रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं। कई बार आपसे भी कुछ भी बोल देते हैं। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा बोलने वाले मुझे यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, जो कुछ भी बोल देते हैं, जो उनके दिल में आ रहा होता है कुछ भी बोल देते हैं। वो सोचते नहीं है कि उसका क्या अंजाम होगा, पर वो कुछ भी बोल देते हैं। इस वजह से आपको बहुत ज़्यादा दुख होता है। कई बार वो आपकी बुराई भी करने लग जाते हैं लोगों से, इसका भी आपको बहुत ज़्यादा अजीब लगता है। फेकनेस आपको लगती है कि मेरा रिश्ता झूठा तो नहीं है, मैं तो इसके साथ इतना ज़्यादा खुश हूँ, तो फिर ये ऐसा क्यों कर रहे हैं आप। वो आपके पर्सन कुछ भी कभी भी कर लेते हैं, कुछ भी उनका अगला एक्शन आपको पता नहीं होता वो क्या कर कर बैठे हैं। तो आप, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग है आपके लिए। आप शक करते रहते हैं उन पे, ये ये क्या कर रहा है, ये मुझसे प्यार भी करता है या नहीं। आप लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी, आपके पर्सन भी लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी, तो आपके पर्सन कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। ये मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। वो आपके बारे में कभी बुराई कर मतलब कि सच्चाई बोल देते हैं जो उनके मन में होता है किसी के भी सामने। आप जब उनके साथ हो या पीछे हो तो वो आपको बाद में बातें पता लगती हैं, मिर्च मसाला लग के दूसरे के थ्रू, तो आपके रिश्ते में कहीं ना कहीं कड़वाहट आती है, आप उन्हें बहुत ज़्यादा सुनाते हैं, दूरियाँ पैदा हो जाती हैं। ये भी मुझे यहाँ पे न, लग, लग रहा है, नज़र आ रहा है। और ये भी कि आपके पर्सन सोच समझ के कुछ नहीं बोलते, वो ऐसे ही बोल देते हैं, पर उनका दिल बहुत ज़्यादा साफ़ है। आपको अपने पर्सन को समझाना होगा कि वो अपने आप को नीचा महसूस ना करें। वो कई बार अपने आप को छोटा महसूस करते हैं अपने सामने, और वो आ, आपको बहुत ज़्यादा बड़ा मानते हैं, अपने आप को छोटा, तो वो आप उन्हें समझाना होगा कि वो अपने रिश्ते को छोटा ना माने, तभी आपका रिश्ता बहुत ज़्यादा अच्छा चल पाएगा। कहीं ना कहीं वो आपसे दूर भी नहीं रह पाते। अगर आपको कोई बात वो बोल देते हैं या फिर आप सुन लेते हैं उनकी बात, तो वो आपसे आकर क्लियर करते हैं कि कोई नहीं, मेरे से गलती होगी, आपसे एकदम माफ़ी भी मांग लेते हैं। रोज़ आपसे सॉरी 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 ज़रूर बोलते हैं किसी ना किसी बात पर। आपको बुरा लग जाता है या फिर उन्हें पता है कि आपको बुरा लग रहा है, तो वो माफ़ी भी बहुत ज़्यादा आपसे मांगते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छा रिश्ता है आपका, पर आपको समझाना होगा अपने पर्सन को, वो अपने आप को छोटा ना माने और बड़ा वाला ये जो टैग है ये हटाने की कोशिश कीजिए। आपका रिश्ता बहुत ज़्यादा प्यार है अपने रिश्ते में, आपके अपने पर्सन को समझाइए कि जो आपको कई बार उनकी बातें बुरी लग जाती हैं, जो वो कुछ भी बोल देते हैं, तो वो उन्हें समझाइए कि सोच समझ के कम काम कीजिए, दिल और दिमाग को एक करके वो काम कीजिएगा, तो ऐसा नहीं होगा। मुझे यहाँ पे एक हीलिंग सॉन्ग नज़र आ रहा है आपके लिए। मैं तू नज़्म नज़्म से मेरे तेरी आँखों में ठहर जा। तो ये नज़्म नज़्म वाला आप गाना ज़रूर सुनिए, पूरा गाना मुझे नहीं पता, तो एंजल्स यूनिवर्स के थ्रू आया है, ये वाला गाना आप ज़रूर सुनिए। और मुझे यहाँ पे नंबर्स नज़र आ रहे हैं one two nine eight seven six four three two one, eleven fourteen sixteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty five thirty thirty one. इन नंबर से आपकी डेट ऑफ बर्थ की डेट, मंथ या ईयर हो सकता है, या उस व्यक्ति का जिससे भी आप प्यार करते हैं, जिससे भी आप मोहब्बत करते हैं, इन नंबर से उस उन व्यक्ति का डेट ऑफ बर्थ की डेट, मंथ या ईयर हो सकता है। मुझे यहाँ पे अल्फ़ाबेट नज़र आ रहे हैं P Q B R S T E B A B C D E F G I M N O Q Y Z. इन अल्फ़ाबेट से आपका नेम हो सकता है या सरनेम हो सकता है, या उस व्यक्ति का जिससे भी आप प्यार करते हैं, जिससे भी आप मोहब्बत करते हैं, जिसके बारे में भी आप रीडिंग देख रहे हैं, उनका इन अल्फ़ाबेट से नेम या सरनेम हो सकता है। आपके रिश्ते में बहुत ज़्यादा प्यार है, दोनों के बीच बहुत ज़्यादा प्यार है, रोज़ आपकी दोनों की बातें होती रहती हैं, रोज़ अनबन होती रहती है, रोज़ एक दूसरे से सॉरी सॉरी आपके पर्सन बहुत ज़्यादा बोलते हैं, फिर आप उन्हें माफ़ कर देते हैं। आप दोनों एक दूसरे से इमोशनल बहुत है, कई बार आपकी कोई बात उन्हें हर्ट कर जाती है तो वो रोने लग जाते हैं, आप को उनकी बातें हर्ट कर जाती हैं तो आप रोने लग जाते हैं, किसी से कहते नहीं हैं, गुपचुप में रोते रहते हैं, रात को कम तकिए के नीचे गीला करते रहते हैं कि रो रो कर रो रो कर। आपके पर्सन भी सेम है, दिन रात आप दोनों एक दूसरे के बारे में सोचते रहते हैं, बहुत ज़्यादा रिश्ता अच्छा है, पर आपके पर्सन कभी भी कुछ भी कर लेते हैं, जिसकी वजह से आपको शक होता है कि क्या वो आपसे दूर हो रहे हैं, क्या ये रिश्ता झूठा है। कई बार आपके मुंह पर कुछ भी बोल देते हैं, अब जो उनके दिल में आता है वो कर, कर देते हैं, कुछ भी वो कर सकते हैं। उनका नेक्स्ट स्टेप आपको नहीं पता, बिल्कुल भी नहीं पता। मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है आपके पर्सन को आपको समझाना होगा कि दिल और दिमाग दोनों को मिलाकर वो काम करे, वरना आपको उन पर शक ही रहेगा कि वो क्या कर रहे हैं। नेक्स्ट स्टेप आपको उनका बिल्कुल भी पता नहीं होता, क्योंकि वो ऐसे ही हैं, उनका नेचर इस तरह का है। कहीं ना कई बार वो अपने आप को बहुत ज़्यादा नीचा महसूस करते हैं, वो सोचते बहुत ज़्यादा है। मुझे यहाँ पे ये भी नज़र आ रहा है। यही थी पाइल थ्री वालों की रीडिंग। अगर आपको रीडिंग रेजोनेट हुई है तो मेरे चैनल TAROT517 को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।